इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी trabiscord 20 mg tablet एक दवा है जो आपके पेट में बनने वाले acid की मात्रा को कम करती है इसका उपयोग पेट और आंट के acid से संबंधित रोगों जैसे acid reflux, पैटिक अलसर रोग और अत्यधिक acid उतपादन से जुड़ी कोचान्य पेट की स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है trabiscord 20 mg tablet यानि की राबस के 20 mg tablet पेट के अलसर और अमलता को रोखने के लिए भी प्रयोग किया जाता है जो दर्द निवारक के लंबे समय तक उप्योग के साथ देखा जा सकता है यह proton pump inhibitor यानि की PPI के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है यह दवा भोजन से एक घंटे पहले अधिमान तर सुभा में लेनी चाहिए खुराक आपकी अंतर नहित स्थिती पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रती कैसे प्रतिक्रिया करते हैं इसे नियमित रूप से प्रती एक दिन एक ही समय पर अपने चिकित सक द्वारा सलाह के अनुसार लेने का प्रयास करें आपको इसे निर्धारत अनुसार लेते रहना चाहिए, भले ही आपके लक्षन जल्दी गायब हो जाएं आप अधिक बार छोटे भोजन खाने और चाए और कॉफी जैसे कैफी नियुक पे और मसालेदार या वसायुक भोजन से परहेच करके अपने लक्षनों को सुधारने में मदद कर सकते हैं इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, उल्टी, सिर्दर्द, चक्कराना, पेट फूलना, दस्त और पेट दर्द शामिल हैं ये आम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परिशान करते हैं, या दूर नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें आप इस दवा को जितनी देर तक लेंगे, साइड इफेक्ट का खत्रा बढ़ सकता है लंबे समय तक उप्योग, यानि की एक वर्ष से अधिक हड़ी के फ्रैक्चर के लिए आपके जोखिम को बढ़ा सकता है, खास कर उच्छ खुराक के साथ घडियों के नुकसान, यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें, जैसे केल्शियम और विटमिन डी की खुराक लेना इस दवा को तीन महीने या उससे अधिक समय तक लेने वाले कुछ लोगों में निम्नरक्ट मेगनीशियम का स्तर, यानि की हाइपो मेगनीसिमिया देखा गया है इससे थकान, भ्रम, चक्कराना, मांसपेशियों में मरोड और अन्यमित दिल की धरकन हो सकती है इसे रोकने के लिए आपका डॉक्टर आपके मेगनीशियम के स्तर की निगरानी कर सकता है ट्रैपिस्कॉर्ट 20 मिलीग्राम टैबलेट कुछ लोगों के लिए उप्यूक्त नहीं है इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को यह बताना होगा कि क्या आपको लिव की गंभीर समस्या है HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं अतीत में इसी तरह की दवाओं से अलजी की प्रतिक्रिया हुई है या हड़ियों के नुकसान यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है गरभवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपके पेट में अत्यधिक एसिड बनता है और आपके लक्षन बिगर सकते हैं यदि यह दवा आपको चक्कर या नीन का अनुभव कराती है तो वहन न चलाएं या मशीनरी या उपकरन का उप्योग न करें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद